हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, प्रणाम, सत श्री अकाल, जोहार। मैं हूं आपका दोस्त अमित और मैं आज आपको बताने वाले एक वैकेंसी के बारे में जो निकल के आ रही है दोस्तों, कार्यालय सैनिक शल्य चिकित्सक समुख चिकित्सा पदाधिकारी दुमका से। तो दोस्तों आप लोग वीडियो के अंतिम तक बने रहे ताकि आपको सारी डिटेल पता चल सके इसकी रिक्रूटमेंट की प्रक्रिया क्या है, इसकी कब लास्ट डेट कब है और इसकी क्वालिफिकेशन क्या है और इसकी चयन की प्रक्रिया क्या होगी, मैक्सिमम एज लिमिट क्या होगी। तो आप लोग वीडियो को अंतिम तक देखें ताकि आपको सारी डिटेल पता चल सके। तो इसकी आवेदन की अंतिम तिथि शुरू में ही आप देख लें, चौबीस तारीख तक इसकी लास्ट डेट है। और दोस्तों चलिए हम लोग देखते हैं इसको भेजना कैसे है। तो, तो ये जो वैकेंसी होगी संविदा के आधार पर होगी और स्वीकृत पदों के विरुद्ध कार्य करने हेतु दिनांक 24 तारीख तक डाक के द्वारा स्पीड पोस्ट के द्वारा सिविल सर्जन दुमका के नाम से आवेदन आमंत्रित किया जाता है। तो आगे मैं बताऊंगा इसको कौन सी पते पे भेजनी है आपको। तो देखते हैं हमको पहले पोस्ट क्या है। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ए एन एम की इसमें दोस्तों 21 सीटें हैं, कैटेगरी वाइज आप लोग देख लें। और बैकलॉग की एस सी की चार चार सीट है, इंटरमीडिएट की होनी चाहिए आप। और दोस्तों ए एन एम की प्रशिक्षण आपके पास होनी चाहिए। इसके मासिक मानदेय दस हज़ार three hundred ninety five rupees है। स्टाफ नर्स जो है श्रेणी ए की है, इसमें पाँच सीटें हैं, एस सी की एक बैकलॉग वैकेंसी इंटरमीडिएट की होनी चाहिए दोस्तों, या दोस्तों इंटरमीडिएट होनी चाहिए। सरकारी या सरकारी द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से तीन वर्ष की जी एन एम की कोर्स की होनी चाहिए दोस्तों, जो कि झारखंड रजिस्टर झारखंड द्वारा रजिस्टर्ड होनी चाहिए, झारखंड स्टेट नर्सिंग काउंसिल द्वारा रजिस्टर्ड होनी चाहिए। तीसरी पोस्ट है फार्मासिस्ट की, सत्रह सीटें हैं, आप लोग कैटेगरी वाइज देख लें। और डिप्लोमा इन फार्मेसी होनी चाहिए, रजिस्टर्ड होनी चाहिए झारखंड स्टेट फार्मेसी काउंसिल की, और कंप्यूटर की प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए दोस्तों। बारह हज़ार छः सौ रुपये पेमेंट है। और स्टाफ नर्स श्रेणी ए की है दोस्तों, इसमें जो है सोलह हज़ार five hundred sixty four rupees है। ब्लॉक डाटा मैनेजर की है, दो सीटें हैं दोस्तों, ग्रेजुएशन होनी चाहिए कोई भी डिसिप्लिन में, और one year diploma in computer application होनी चाहिए, P post graduation diploma in computer वाले होने चाहिए। दो साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, एक्सपीरियंस होनी चाहिए आपकी एम एस ऑफिस में, एम एस पैकेज में, और टाइपिंग स्किल्स होनी चाहिए दोस्तों इंग्लिश में, चालीस word per minute in English होनी चाहिए, excellent communication fluency in local language होनी चाहिए। पंद्रह हज़ार इसकी मासिक मानदेय बताई जा रही है दोस्तों। आयुष फार्मासिस्ट की दो सीटें हैं, और डिप्लोमा होनी चाहिए, आयुष आयु, आयुर्वेदिक कंपाउंडर की डिप्लोमा होनी चाहिए आपकी Ayurvedic pharmacy from government recognised institute. Unani compounder के लिए दोस्तों diploma in Unani pharmacy from government recognised institute. Homeopathy compounder के लिए diploma in homeopathy homeopathy pharmacy from government recognised institute, दस हज़ार इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। रेफ्रिजरेटर मैकेनिक की एक सीट है दोस्तों, मैट्रिक पास होनी चाहिए और सर्टिफिकेट होनी चाहिए I T I in refrigeration and air conditioning with apprenticeship होनी चाहिए, मिनिमम तीन साल की वर्क एक्सपीरियंस होनी चाहिए दोस्तों। Thirteen thousand three hundred forty five rupees इसकी मासिक मानदेय है दोस्तों। न्यूट्रिशनल काउंसलर एम टी सी की एक सीट है बैकलॉग, और दोस्तों इसमें मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए या मास्टर्स या फिर bachelor degree food and nutrition में या फिर home sciences honours paper pass होनी चाहिए। वन के वन की एक्सपीरियंस होनी चाहिए रिलेवेंट फील्ड में, बेसिक कंप्यूटर की स्किल्स होनी चाहिए। और इसमें प्रेफरेंस दी जाएगी फीमेल कैंडिडेट्स को। पंद्रह हज़ार रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। A N M B R B S की एक सीट है, टेन प्लस टू पास होनी चाहिए, एन एम की कोर्स की होनी चाहिए दोस्तों। दस हज़ार three hundred ninety five rupees है। और दोस्तों जो कि होनी चाहिए रजिस्टर्ड झारखंड नर्सिंग काउंसिल से। फार्मासिस्ट आर बी एस के ग्यारह सीटें हैं, कैटेगरी वाइज आप लोग देख लें। डिप्लोमा इन फार्मेसी होनी चाहिए। और दोस्तों जो कि होनी चाहिए झारखंड स्टेट फार्मेसी काउंसिल से बारह हज़ार रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई जा रही है दोस्तों। R M N C H F P counsellor R M N C H, इसमें यू आर की सॉरी दोस्तों इसमें टोटल पाँच सीटें हैं, आप लोग कैटेगरी वाइज देख लें। एक एस टी की बैकलॉग सीट है। तो मास्टर्स या फिर बैचलर डिग्री होनी चाहिए सोशल वर्क में, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, साइकोलॉजी में या फिर सोशोलॉजी में या फिर होम साइंस में या फिर हॉस्पिटल हेल्थ मैनेजमेंट में। ये सारे आपके पास मास्टर्स या बैचलर डिग्री है तो आप भर सकते हैं। वन ईयर की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, लोकल लैंग्वेज फ्लुएंसी होनी चाहिए, पंद्रह हज़ार रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई। Ophthalmic assistant N P C B plus R B S के तीन सीटें हैं, आप लोग कैटेगरी वाइज देख लें। टू इयर्स की डिप्लोमा कोर्स होनी चाहिए ऑप्टोमेट्री में और trained as optomet optom ophthalmic assistant होनी चाहिए in any of the government recognise hospital. और दोस्तों तेरह हज़ार दो सौ तीस रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई जा रही है। ए एन एम की एक सीटें हैं, टेन प्लस टू होनी चाहिए और एन एम की कोर्स की होनी चाहिए, एक साल की एक्सपीरियंस, सॉरी दोस्तों एक साल की एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है, आप एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी भर सकते हैं। दस हज़ार three hundred ninety five rupees इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एक सीट है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए साइकोलॉजी में या फिर दोस्तों अप्लाइड साइकोलॉजी में, या masters of philosophy in medical and social psychology और masters of philosophy in mental health and social psychology वाले भी भर सकते हैं दोस्तों। After completion of full time course of two years which include supervised clinical training होनी चाहिए, approved and recognised by rehabilitation council of India. छब्बीस हज़ार दो दो सौ पचास रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। G N M district N C D clinic दो सीटें हैं, जी एन एम की कोर्स होनी चाहिए, दो साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, अट्ठारह हज़ार नौ सौ मासिक मानदेय बताई गई है। तो इसी तरह काफ़ी अधिक सीटें निकाली गई है दोस्तों। तो मैं सीट्स बता देता हूँ, आप लोग वीडियो को पॉज करके देख लें, और या फिर मैं दोस्तों टोटल बता देता हूँ। लैब टेक्नीशियन की एक पोस्ट है, टेन प्लस टू होनी चाहिए, डी एम एल टी होनी चाहिए, अठारह हज़ार नौ सौ रुपये मासिक मानदेय होनी चाहिए, वर्किंग एक्सपीरियंस होनी चाहिए लार्ज हॉस्पिटल में, counsellor district N C D clinic एक सीट है, बैचलर डिग्री सोशल साइंसेज वाले भी भर सकते हैं, या फिर degree diploma in counselling health education या मास कम्युनिकेशन वाले भर सकते हैं। टू साल की दो साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, दस हज़ार पाँच सौ रुपये मासिक मानदेय मानी बताई गई है। G N M C H C H C N O D N C D clinic तीन सीटें हैं, बैचलर डिग्री होनी चाहिए या फिर दोस्तों डिप्लोमा इन नर्सिंग वाले भी भर सकते हैं, टू ईयर की एक्सपीरियंस होनी चाहिए, अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये मासिक मानदेय बताई गई है। लैब टेक्नीशियन की तीन सीटें हैं, ten plus two D M L T होनी चाहिए, अट्ठारह हज़ार नौ सौ मासिक मानदेय बताई गई है।
वर्क एक्सपीरियंस होनी चाहिए दो साल की। तो दोस्तों इसी तरह की काफ़ी इसमें पोस्ट है, तो आप लोग वीडियो को देख लें पॉज करके दोस्तों, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं इसकी सारी बताता हूँ। Counsellor C H C N C D clinic तीन सीटें हैं, बैचलर डिग्री होनी चाहिए सोशल साइंसेस में, या फिर दोस्तों डिग्री डिप्लोमा इन काउंसलिंग वाले भी भर सकते हैं, या फिर दोस्तों हेल्थ एजुकेशन या मास कम्युनिकेशन वाले भी भर सकते हैं। दो साल के एक्सपीरियंस के साथ। दस हज़ार पाँच सौ मासिक मानदेय बताई गई है। A R S H counsellor दस सीटें हैं, कैटेगरी वाइज देख लें। पीजी साइकोलॉजी या फिर सोशल वाले भी भर सकते हैं, सोशल वर्क या फिर सोशोलॉजी वाले भी भर सकते हैं, या एंथ्रोपोलॉजी ह्यूमन डेवलपमेंट वाले भी भर सकते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट और डिप्लोमा इन नर्सिंग वाले भी भर सकते हैं तीन साल की एक्सपीरियंस के साथ। नौ हज़ार दो सौ चालीस रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। Senior tuber tuberculosis laboratory supervisor एक सीट है एस टी की है, ग्रेजुएट होनी चाहिए, ग्रेजुएट वाले भी भर सकते हैं, ग्रेजुएट होनी ज़रूरी है दोस्तों। डिप्लोमा इन मेडिकल लेबोरेटरी होनी चाहिए, permanent two wheeler driving licence होनी चाहिए, सर्टिफिकेट कोर्स होनी चाहिए कंप्यूटर ऑपरेशन की दो दो महीने की। Twenty two thousand four hundred ninety one rupees इसके मासिक मानदेय बताई गई है। D M L T N T E P की एक सीट है, टेन प्लस टू होनी चाहिए और डिप्लोमा और सर्टिफाइड डिप्लोमा और certified course in medical laboratory technology और, और इक्विवेलेंट वाले भी भर सकते हैं। बारह हज़ार छः सौ रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। अब प्रीफर प्रीफरेंशियल को प्रीफर्ड किसको की जाएगी क्वालिफिकेशन वो आप लोग देख लें। T B H B N T P एक सीट वाले भर सकते हैं, या फिर दोस्तों और लिखी गई है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। और और दोस्तों intermediate ten plus two and experience of working as M P W L H B N M health worker certificate और higher course in health education counselling. और दोस्तों tuber tuberculosis health visitor recognised course वाले भी भर सकते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स कंप्यूटर की होनी चाहिए टू मंथ्स की। तेरह हज़ार eight hundred seventy two rupees इसकी मासिक मानदेय बताइए। D R T B centre counsellor एक सीट है, बैचलर डिग्री या फिर दोस्तों degree in social work sociology psychology वाले भी भर सकते हैं, पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये इसकी मासिक मानदेय बताइए। आप लोग प्रीफर्ड क्वालिफिकेशन देख लें वीडियो को पॉज करके। फार्मासिस्ट की एक सीट है यू आर की, डिग्री या फिर डिप्लोमा इन फार्मेसी वाले भी भर सकते हैं, जो कि झारखंड स्टेट काउंसिल से, झारखंड स्टेट फार्मेसी काउंसिल से रजिस्टर्ड होनी चाहिए। वन ईयर एक्सपीरियंस है तो काफ़ी अच्छी होगी, सिलेक्शन होने की चांसेस बढ़ेगी आपकी। पंद्रह हज़ार रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। एस डी एस फार्मासिस्ट की एक सीट है, डिग्री या डिप्लोमा इन फार्मेसी वाले भर सकते हैं, पंद्रह हज़ार रुपये इसकी मासिक मानदेय है। S D R store assistant है, एक सीट है दोस्तों, टेन प्लस टू वाले भर सकते हैं। तो प्रीफर की जाएगी जिनके पास डिप्लोमा है इन फार्मेसी। और दोस्तों कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये इसकी मासिक मानदेय बताई गई है। सभी सेवाएं दोस्तों अनुबंध पर होगी।
एक वर्ष का अनुमान अनुबंध है दोस्तों, आवश्यकता के अनुसार उनकी बढ़ाई जा सकती थी अनुबंध की। तो एज, अब एज लिमिट देखने वाली बात है। समान वर्ग के लिए दोस्तों न्यूनतम आयु सीमा इक्कीस से अधिकतम थर्टी फाइव है। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी सेवन है। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए आपकी चालीस है। महिला समान वर्ग पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी एट साल है। तो ये थे दोस्तों नोटिफिकेशन आज की। तो तो ये जो भेजना है आप लोग को मैं बता चुका हूँ, स्पीड पोस्ट या निबंधित डाक से सिविल सर्जन दुमका के नाम से आवेदन आमंत्रित किया जाता है। यहाँ पे साफ साफ लिख दी गई है। और इसमें दोस्तों देखने वाली बात जो है वो आपको मैं नीचे बता देता हूँ दोस्तों। अगर आपके पास जो अभ्यर्थी शैक्षणिक योग्यता के लिए सीजीपीए स्कोर कार्ड प्रस्तुत कर रहे हैं वे मार्कशीट के साथ सीजीपीए कन्वर्सन चार्ट भी प्रस्तुत करेंगे। तो और दोस्तों इसमें कुछ बताने वाली बात है नहीं। अच्छा, एक से अधिक पदों के लिए आप आवेदन करते हैं तो अलग-अलग आवेदन करना अनिवार्य होगा। भेजना कैसे, सभी तरह से आवेदन को बंद लिफाफे में निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट से असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी दुमका के कार्यालय में जमा किया जा सकता है। लिफाफे के ऊपर स्पष्ट रूप से निम्न सूचनाएं उपलब्ध कराएं। देखिए, विज्ञापन संख्या लिखना है आपको, पद कोड लिखना है, पद का नाम लिखना है। तो मैं एक बार फॉर्मेट दिखा देता हूँ आपको। फॉर्मेट है दोस्तों, और क्या-क्या लिखना है आपको मैं सब बता चुका हूँ, कैसे भेजनी है आपको, लिफाफे के ऊपर क्या लिखना है। तो आप लोग इसको भेजें और सारे डॉक्यूमेंट्स भी साथ में भेजें, आपके एक्सपीरियंस की, आपकी कन्वर्सन चार्ट की। तो दोस्तों ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। तो अगर झारखंड किस तरह के अपडेट आप पाना चाहते हैं तो बेल आइकन को दबा दें और दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें दोस्तों। और दोस्तों अगर कोई भी परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन पे कमेंट बताएं ज़रूर दोस्तों। धन्यवाद।